नमस्कार स्वागत है आपका फिल्मे बीट में आपके साथ मैं हुद्र पिकाने आल भारत की सक्सेस के साथ ही दिशा पतानी के करियर में बना बड़ा रिकॉर्ड दिशा पतानी ने अब तक बॉलिवुड की भले ही मुठी भर फिल्मे की हो लेकिन उन्होंने जो रिकॉर्ड बना लिया है उसे बी टाउन की हसीनाओं को पाने में कहीं साल का वक्त लग सकता है दिशा के इस खास रिकॉर्ड का क्रेडिट फिल्म भारत को जाता है दरसल भारत के 100 करोड के क्लब में शाविर होने के साथ ही दिशा पतानी ने अपने करियर में ऐसे फिल्मों की हैट्रिक बना लिया है जो 100 करोडी क्लब में शामिल होने में काम्याब रही है दिशा की फिल्म MS Dhoni The Untold Love Story और बागी टू ने बॉक्स ओफिस पर शानदार बिजनस करते हुए खुद को 100 करोड के क्लब में शामिल किया था बेरहाल अब भारत ने भी ये रिकॉर्ड बना लिया है जी हाँ भारत पहले ही 100 करोड के क्लब में शामिल हो चुकी है जिसके बाद दिशा के करियर में एक खास रिकॉर्ड बन गया है और वो है 100 करोडी कलब में शामिल होने की दिशा ने हैट्रिक लगा ली है वैसे आपको बता दें कि भारत 200 करोड की कमाई के करीब पहुँच गई है ऐसे में दिशा के करियर की सबसे बड़ी हीट फिल्म साबित हो सकती है जाहिर सी बात है दिशा पटानी इससे काफी ज़्यादा खुश होगी वैसे आपको बता दें कि फिल्म भारत के लिए दिशा पटानी ने काफी ज़्यादा मेहनत की थी फिल्म में वो सरकस में काम करने वाली एक लड़की का किरदार मिफा रही थी जिसके लिए उन्हें काफी जादा मेहनत करनी थी यहां तक कि उन्हें फिल्म में स्टंट भी करने थे जिसे दिशा ने सलमान के साथ बक्खू भी किया इतना ही नहीं फिल्म में इस लो मोशन गाना भी काफी ज़ादा हिट हुआ था सल्मान और उनकी केमिस्ट्री को फैंस ने काफी ज़ादा पसंद किया था जिसके बाद फैंस ही कहने लगे थे कि सल्मान खान को दीशा के साथ ही काम करना चाहिए क्योंकि दोनों की जोड़ी काफी ज़ादा अच्छी लगती है बेरहाल बात अगर दीशा के वर्क फरंड की करें तो फिलहाल दीशा मलंग की शूटिंग में बीजी है इस फिल्म में वो अनिल कपूर अधितिरोई के साथ नजर आएगी हाल ही में फिल्म की कुछ फोटोज भी सामने आए थी जिसमें दीशा और अधितियर मस्ती करते हुए नजर आए थे खैर हमारे इस वीडियो में बसतना ही लेकिन बाकी वीडियोज के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा